हाई फ्रेंट्स मैं हूँ आपके साथ नमृता इंडियन प्रेमियर लीग के चौधवे सीजन के लिए रॉयल चेलिंजर्स बेंगलूरू ने ग्लेन मैक्सवेल पर करोड़ो रुपे खर्च किये हैं इस साल के आई पेल के लिए हुए आक्शन में मैक्सवेल 14.25 करोड़ रुपे में बिके हैं वो भी तब जबकि उनका पिशला सीजन काफी खराब रहा था पिशले सीजन में मैक्सवेल किंग्स 11 पंजाब जो अब पंजाब किंग्स के नाम से जानी जाती है उसकी तरफ से खेले थे और अपनी खराब बल्लेबाजी से मैक्सवेल ने फैंस को निराश किया था टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने समझाया है कि क्यूँ मैक्सवेल खराब प्रदर्शन के बावजूद आक्शन में करोडो रुपए में बिखते हैं एक स्पोर्ट्स वेबसाइट से बात करते हुए गौतम गंभीर ने कहा क्या मैक्सवेल ने IPL में अच्छा प्रदर्शन किया है? सच कहूँ तो वो IPL में इतनी फ्रेंचाइजी टीमों के लिए नहीं खेल पाते उन्होंने इतनी फ्रेंचाइजी टीमों के लिए मैچ खेले है क्यों कि वो consistent नहीं रही है हम इस बारे में बार-बार बात नहीं कर सकते कि पिछली फ्रेंचाइजी टीम में उनको freedom नहीं मिली जब वो दिली के लिए खेले तो उन्हें काफी freedom मिली थी ज्यादतर फ्रेंचाइजी टीम और उनके कोच Maxwell को इसलिए चुनते हैं क्योंकि उन्हें उसमें axe factor नजर आता है Maxwell को आड़े हाथ लेते हुए गंभीर ने आगे कहा फ्रेंचाइजी टीम में चाहती है कि Maxwell को ऐसा platform मिले जिस पर वो सफल हो सके लेकिर बावजुद इसके ऐसा होन ही पाया है 2014 का सीजन छोड़ दें तो Maxwell का production कुछ खास नहीं रहा अगर उन्होंने वैसा production आगे किया होता तो कोई फ्रेंचाइजी टीम उन्हें release नहीं करती आप आंद्रे रसेल को देखिए उन्होंने कॉलकाता नाइट राइडर्स के लिए क्या किया और कब से उस फ्रेंचाइजी टीम का हिस्सा बने हुए है फ्रेंचाइजी टीम आपको सिर्फ इसलिए release करती है क्योंकि आपने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया जितनी ज्यादा फ्रेंचाइजी टीमों के लिए आप खेलते हैं इसका मतलब है कि आप consistent नहीं है उन्हें ज्यादा पैसे मिलते रहते हैं क्योंकि उनका ऑस्ट्रेलिया की और से प्रदर्शन शांदार रहा है तो ऐसे में मुझे लगता है कि RCB का point of view है कि वो इस साल अच्छा प्रदर्शन करेंगे IPL में Maxwell इससे पहले Mumbai Indians, Delhi Daredevils और Kings 11 पंजाब के लिए खेल चुके हैं इस all-rounder के बारे में गंभीर ने आगे कहा कोई भी franchise किसी खिलाडी को इसी वजह से release करती है क्योंकि उसने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया होता उमीद की जानी चाहिए कि इस बार वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे क्योंकि हर साल उन्हें ज्यादा से ज्यादा पैसा मिलता रहता है IPL के 82 मैचों में Maxwell के नाम 1505 रन है जिन में से 6 अर्धशतक शामिल है जबकि इतने ही मैचों में Maxwell ने 19 विकेट्स हासिल किये हैं तो आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी इस बारे में अपनी राय हमें जरूर दे IPL से पहले हर अपडेट्स ब्रेकिंग न्यूज हम आपको स्पोर्ट सार में देते रहेंगे साथी हमारे खास लाइफ प्रोग्राम्स जिसका नाम IPL का विक शो जो तो पहरे एक बजे और IPL के गेम चेंजर जो शाम छे बजे रहता है उससे भी आप हमारे साथ जोड़ सकते हैं और अपने सवाल पूछ सकते हैं डन